दोस्तों, महिंद्रा की एसयूवीज की अगर हम बात करें तो इन गाड़ियों का कोई जोड़ ही नहीं है। वेल, स्कॉर्पियो की अगर हम बात करते हैं महिंद्रा की तो इस गाड़ी को खासा पसंद किया जाता है। और अब नई जनरेशन महिंद्रा स्कॉर्पियो की टेस्टिंग जारी हो गई है और इसका लिया फोटो ऑनलाइन सामने भी आ चुका है, जिसमें ये एसयूवी उत्पादन वाली फाइव स्लॉट ग्रिल के साथ दिखाई दे रही है। हालाँकि एसयूवी के बाकी लगभग सभी पुर्जे अस्थायी दिखाई दे रहे हैं और कंपनी ने अभी इस कार को पूरी तरह से स्टिकर्स से ढका हुआ है। हाल ही में नजर आई इस फोटो से ये भी समझा जा सकता है कि नई जनरेशन एसयूवी का आकार थोड़ा सा बड़ा होगा और इसकी रूपरेखा अच्छी तरह से संवरी हुई होगी, यानी कि लुक में ये कार काफी ज्यादा अट्रैक्टिव दिखाई देगी। और महिंद्रा ने हाल ही में स्कॉर्पियो का स्टिंग नाम ट्रेडमार्क लिया है, जो कि नई जनरेशन स्कॉर्पियो का नाम हो सकता है। 2021 महिंद्रा स्कॉर्पियो को अपडेटेड लेडर फ्रेम चेचिस पर भी बनाया जाएगा और इसका संभावित मुकाबला आगामी एमजी हेक्टर प्लस और टाटा ग्रेविटास के साथ होगा। तो आइए इस कार के बारे में आज हम बात करते हैं। वीडियो पूरा जरूर देखिएगा और अगर आप हमारी कोई भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वेल, नई जनरेशन महिंद्रा स्कॉर्पियो लंबे बोनट के साथ आएगी, जो कि हुड स्कूप, बड़े आकार के बम्पर और चौड़े एयर इंटेक्स के साथ दिखाई दे रहा है। एसयूवी में लगे टेम्परेरी हेडलैम्प्स हेलोजन यूनिट है, लेकिन हमारा मानना है कि उत्पादन वाले मॉडल के साथ एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी मिलेंगे, जो कि एलईडी डीआरएल के साथ आएंगे। महिंद्रा ऑटोमोटिव ने नई जनरेशन स्कॉर्पियो की लंबाई को भी बढ़ा दिया है, जिससे ये साफ होता है कि एसयूवी के केबिन में अब ज्यादा जगह मिलेगी और तीसरी रो में यात्रियों को काफी आरामदायक अनुभव मिलेगा। और अभी बिक रही जो स्कॉर्पियो है उसमें थर्ड रो में दो तरह की सीटिंग आती है, लेकिन कंपनी अब तीसरी पंक्ति को सामान्य तौर पर सिर्फ आगे की ओर मुंह करके बैठने की व्यवस्था में पेश कर सकती है। इस बार जो ये फोटोज दिख रही हैं उसमें एसयूवी का केबिन नहीं दिखाई दिया है, लेकिन हमारा अनुमान है कि इसमें बेहतर तरीके का डैशबोर्ड, नया टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, नए मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील, नए एसी वेंट्स और काफी अच्छे सेफ्टी फीचर्स इसमें दिए जाएंगे। साथ ही साथ इसके बाकी के फीचर्स की अगर हम बात करते हैं तो इस गाड़ी में एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलेंगे जो कि एलईडी डीआरएल के साथ आएंगे। टेस्ट मॉड्यूल के साथ स्टील व्हील्स दिखाई दे रहे हैं, लेकिन प्रोडक्शन मॉडल के साथ एसयूवी के महंगे वेरिएंट में अलॉय व्हील्स भी लगाए जाएंगे। जहां तक हमारा अनुमान है कि नई स्कॉर्पियो में एलईडी टेल लैम्प से लैस इसको किया जा सकता है।
आसानी से चढ़ा और उतारा जा सके, इसके लिए एसयूवी के टेल गेट को बदलावों के साथ पेश किया जाएगा, ऐसा भी अनुमान लगाया जा रहा है। महिंद्रा में फिलहाल बेची जा रही स्कॉर्पियो को बी एस सिक्स इंजन के साथ बाजार में उतारा जाता है। ये 2.2 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन है, जो कि 138 bhp की पावर और 320 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करने की क्षमता रखता है। नई जनरेशन महिंद्रा स्कॉर्पियो के साथ संभवतः अलग से टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन भी दिया जाएगा, जो कि कंपनी की नई एम स्टेलियन फैमिली से लिया गया है, जिसे 2020 ऑटो एक्सपो में शोकेस भी किया गया था। और हमारा अनुमान है कि नई एसयूवी में 1.5 लीटर का एम स्टेलियन टीजीडीआई इंजन लगाया जाएगा, जो कि 160 bhp की पावर और 280 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। कीमत की अगर हम बात कर लेते हैं तो इस गाड़ी की शुरुआती कीमत मात्र तीन लाख नब्बे हजार से शुरू होगी, जो कि बढ़ते हुए मॉडल के साथ और भी ऊपर जा सकती है। तो आपको कैसा लग रहा है स्कॉर्पियो का ये नया मॉडल, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।